Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मैं आपके साथ बहुत ही अच्छा सा टिप्स यूज करने जा रही हूँ, क्योंकि सफाई एक ऐसी चीज़ है कि किस लेडीज़ को पसंद नहीं है। वो तो चाहती है कि उसका घर का हर एक कोना साफ़ सुथरा रहे, लेकिन फिर हमारे पास कुछ ऐसे साधन होते हैं जो नहीं होते हैं तो उसको हमें मार्केट से लाना पड़ता है। तो क्यों ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम घर पर बनाकर अपने घर का कोना कोना चमका सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने ये खाली बोतल ले ली है दो ठो, आप चाहे तो तीन भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे दो बोतल ली हुई है। और ये फिर उसके बाद मैंने जो इसका रैपर वगैरह है उसको मैंने निकाल दिया है। अब फ्रेंड्स, इसको हम जो हमारा ये कटर है प्लास्टिक कटर, तो इसकी हेल्प से मैं इसको संभाल कर काट लूँगी, क्योंकि सर्कल में काटना है और इधर उधर नहीं काटना है, क्योंकि क्या होता है अगर सर्कल नहीं बनेगा तो वो शेप उसका अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरीके से इसको जब भी आप काटिए, अगर आप सर्कल इस तरीके से नहीं बना सकते तो आप मार्क से मतलब मार्कर कर लीजिए, फिर उसके बाद आप सर्कल के जैसे इसको काटिए, बहुत ही आसानी से ये हमारा कट जाता है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये जो है नीचे की साइड से मैंने इसको कट कर लिया है। इसी तरीके से मैं अपने दोनों बोतल को कट कर लूँगी, दो बोतल ले लूँगी तो दोनों को मैं इसी तरीके से नीचे से कट कर लूँगी। फिर उसके बाद यहाँ पे मैं कैंची ले ले रही हूँ और कैंची की हेल्प से मैं चार भाग इसका कर ले रही हूँ, क्योंकि जब इसको मैं कट करूँगी तो इसमें जी फिर जो ये हमारे जो चार पार्ट रहेंगे तो इन्हीं को फिर मैं पतले पतले से कट करूँगी, क्योंकि अगर आपके पास अगर अच्छा वाला कटर है तो आप उससे चाकू की हेल्प से भी आप कट सकते हैं, लेकिन कैंची से आप कट करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी से फटाफट हमारा ये काम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, जैसे मैं कट कर रही हूँ इसी तरीके से आप भी देख कर इसको कट करिएगा। और पतला पतला इसकी जितनी पतली आप लेयर बनाएंगे तो वो इतना ही घना ये हमारा बनेगा। और जब फ्रेंड्स आप इसको कट करिए तो आराम से बैठकर कम से कम एक दो घंटे का टाइम तो इस पर जाएगा ही आपका, क्योंकि इस प्लास्टिक है तो इसको कट करने में वक्त तो लगता ही है। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको पार्ट में डिवाइड कर लेना है। फिर इसके पार्ट को एक एक पार्ट को हम लेकर फिर पतली पतली एकदम लेयर जैसे एकदम काटेंगे। ये देखिए आप। तो फ्रेंड, इसी तरीके से आप पतली पतली इसको पार्ट में डिवाइड कर लीजिएगा। अब आप ये देख सकते हैं मेरा एक पार्ट रेडी हो चुका है। तो अब हम चलते हैं अपने इसी तरीके से सारे पार्ट को हम इसी तरीके से देखिए जैसे मैंने कट कर लिया और ये बहुत ही सुंदर लग रहा है।
इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं अपने दोनों बोतलों को कट कर लूँगी और इसी तरीके से पतले पतले भाग में एकदम जैसे मोर के पंख के जैसे ये लग रहा है। अब कितने अच्छा ये लग रहा है कि आपको मैं क्या बताऊँ। और ये देखिए कितने अच्छे से ये सिमट गए अपने में ही। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से जो अपना सेकंड वाला बोतल है उसको भी इसी तरीके से मैं कट कर लूँगी जैसे मैंने पहला वाला। ये देखिए मेरे दोनों बोतल रेडी हैं। तो ये देखिए दोनों कट कर, और ये वो वाला ज़्यादा घना हो गया तो इस तरीके से हो गया है। और ये देखिए अब मैं इसका क्या करूँगी, ये जो नेक्स्ट बोतल है जो ये वाला, तो अब फ्रेंड्स जब दोनों बोतलों को कट कर लिए तब पारी आती है ऊपर से मैं इसको गोला गोला कट कर लूँगी संभाल कर, क्योंकि और ये अच्छे से ध्यान से आप करिएगा कि ये सर्कल में ही आना चाहिए, नहीं तो हम जो चीज़ बना रहे हैं वो शेप अच्छे शेप में नहीं आएगा तो फिर वो इस तरीके से डगमगाएगा। तो इसलिए अगर आप अगर आप नाइफ से करेंगे तो और अच्छा रहेगा, नहीं तो आप इस तरीके से कटर से भी आप इसको कट कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया है ऊपर से एकदम अच्छे से सेव करके। अब जो ये हमारा नेक्स्ट बोतल है तो इस तरीके से हाथ में इसको डालकर इस तरीके से निकाल लेंगे और संभाल कर ही निकालिएगा क्योंकि प्लास्टिक है तो थोड़ा बहुत लग सकता है, इसलिए इसलिए केयरफुली से आप इसको इस तरीके से इसमें से इसको आप निकाल लीजिएगा। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ इसी तरीके से आप भी, अगर थोड़ा सा फंस रहा है तो थोड़ा सा आप, लेकिन ये फंसेगा नहीं, मुझे पता है, ये देख सकते हैं आसानी से ये निकल आया है। और ये देखिए कितना अच्छे से इसमें ये फिट हो चुका है हमारा। अगर फ्रेंड्स आपको लग रहा है कि हमारा जो मैंने ये बनाया ऊपर से अगर ये लूज लग रहा है या ढीला लग रहा है तो आप क्या करिए, आप टेप भी ले सकते हैं और उससे खूब अच्छे से इसको आप कर दीजिएगा, लेकिन ये निकल तो नहीं। अगर सेम बोतल लेंगे तो बिल्कुल नहीं निकलेगा, अगर थोड़ा डिफरेंट बोतल अगर आप ले रहे हैं तो उसमें निकलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और फिर उस तरीके से आप टेप को लगाकर उसमें अच्छे से इसको फिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब इसके बाद हम यहाँ पर मैंने पाइप ले लिया है। आप चाहे तो जो वाइपर वगैरह होता है या फिर जो जाले वगैरह साफ़ करते हैं उसकी पाइप रखी होगी वेस्ट, तो आप उसको भी ले सकते हैं। और आप अपने इसकी जो हाइट है आप अपने अकॉर्डिंग छोटा बड़ा आप ये पाइप को रख सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसको इसमें फ़िट कर रही हूँ कि इसमें इसको कैसे फ़िट किया जाए। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा कागज़ लूँगी, तो कागज़ लगा के फिट करूँगी तो ये अच्छे से आसानी से अंदर ये इसे फिट हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अब ये पाइप हमारा इसमें जब फिट हो गया है तो आइए चलिए चलते हैं, हम आपको बताते हैं कि हम इसका यूज कैसे करेंगे और अपने घर का कोना कोना कैसे साफ़ करेंगे। तो ये देखिए, अगर आपके घर में जाले वगैरह हैं तो इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छे से बहुत ही ईजिली साफ़ हो जाएगा और आपको मार्केट से जाले साफ़ करने के लिए नहीं लाना पड़ेगा। और आप चाहे जहाँ तक आपका हाथ नहीं पहुँचता है आप वहाँ तक इसको साफ़ कर सकते हैं। फ़िलहाल तो अभी दीपावली में सफाई की है तो उतने जाले वगैरह नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाऊंगी जो थोड़े बहुत है। और फ़ैन वगैरह भी आप इससे अच्छे से साफ़ कर सकते हैं, जो कि रोज़ रोज़ पॉसिबल नहीं होता है साफ़ करना। तो इस तरीके से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। और रही बात इसकी सफाई को, तो आप इसको धुल भी सकते हैं। तो आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पे जाले थोड़े से फंसे हैं, तो जो कि ज़्यादा ज़्यादा जाले थे नहीं, तो इसलिए जितने थे उतने ही इसमें आए हैं। और फिर ये देख सकते हैं आप इससे कहीं भी सफाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने घर की पूरी तरह से सफाई करिए और हमेशा खुश रहिए और दूसरों को भी खुश रखिए इस तरीके से सफाई करके। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये जो टिप है बहुत ही पसंद आया होगा। तो चलिए चल मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टिप और नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए मैं आपसे बाय कहती हूँ आप लोगों को, और फिर आपसे फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Okay friends, bye.